आधुनिक मत्स्य पालन क्यों? अत्याधिक पौष्टिक आहार एवं तथा शीघ्र पाचक हेतु देश की बढ़ती जनसंख्या के लिए पौष्टिक खाद्य पदार्थ एवं कुपोषण की समस्या के समाधान हेतु देश को पौष्टिक प्रोटीन युक्त खाद्य पदार्थ उत्पादन में स्वावलंबी बनाने हेतु खाद्य सामग्री के उत्पादन में भाग लेने वाले पोखराओं एवं तालाबों से पौष्टिक खाद्य सामग्री मछली के रूप में उत्पादन करने एवं उनकी उत्पादन क्षमता का पूर्ण रूप से उपयोग करने हेतु कहा। प्रदेश में ग्रामीण क्षेत्रों में पर्याप्त संख्या में तालाब उपलब्ध है। निम्नलिखित प्रकार के तालाबों में मत्स्य पालन किया जा सकता है। साल भर एक दशमलव पाँच मीटर से दो मीटर गहरा पानी हर मौसम में उपलब्ध रहे, बाढ़ का प्रभाव ना पड़ता हो, नाले अथवा नदी से सीधे ना मिलते हो, किसी भी प्रकार की जलीय घास ना हो, फैक्ट्री का गंदा पानी ना आता हो। कैसे तालाबों में मत्स्य पालन निम्न बातों को ध्यान में रखकर आरंभ करें। तालाब की गहराई इतनी रखें कि उसमें एक दशमलव पाँच मीटर से दो मीटर तक पानी साल भर भरा रह सके। तालाब में सभी बंधों को ठीक करा दें जिससे वर्षा का प्रभाव ना पड़े, बांध क्षतिग्रस्त ना हो और मछलियां तालाब से बाहर ना जा सके। पानी के आने के रास्तों पर लोहे की जाली लगाएं जिससे कि अधिक पानी ना आ सके तथा अनावश्यक पानी बाहर निकाला जा सके तथा बांध टूटने से बच सके एवं मछलियां जाली से ना तो बाहर जा सके और बाहर की मछलियां अंदर न आ सके। तालाब की जलीय घास को निकाल दिया जाए। तालाब में पानी वाली मछलियों को हानि पहुंचाने वाले कीड़ों एवं मछलियों को निकलवा दें। इस कार्य हेतु महुआ की खली 25 कुंतल प्रति हेक्टेयर की दर से पानी में बुलवाकर तालाब में छिड़काव करें। महुआ की खली के प्रयोग से मरी मछलियों को खाने के प्रयोग में लिया जा सकता है। तालाब में चूने का प्रयोग दो कुंतल प्रति हेक्टेयर की दर से करें। तालाब में गोबर की खाद 10 टन से 20 टन 10 किस्तों में डालें। यह कार्य चूना डालने के 20 दिन बाद करें। गोबर की खाद डालने के 15 दिन के बाद अकार्बनिक खाद का मिश्रण ammonium super phosphate muriate of potash 740 kilogram प्रति हेक्टेयर की दर से 10 किस्तों में डालें। तालाब के पानी का निरीक्षण करते रहे। जब तालाब उपरोक्त खादों के प्रयोग से तालाब में 15 से 21 दिनों के भीतर तालाब में मछलियों का भोजन पैदा होना आरंभ हो जाएगा। इसके बाद 10,000 अंगुलिका प्रति हेक्टेयर की दर से संचय करें। अंगुलिका संचय उपरांत अंगुलिका को एक माह से तीन माह तक पूरक आहार देना चाहिए जिससे कि अंगुलिका शीघ्र बढ़ सके। मूंगफली की खली अथवा सरसों की खली एवं कना बराबर भाग में मिलाकर एक से तीन परसेंट मछली के भार के अनुसार देना उचित। अंगुलिकाओं पूरक भोजन प्रतिदिन निश्चित स्थान एवं निश्चित समय पर दिया जाए।
प्रत्येक माह तालाब में जाल चलवाकर मछलियों की बाढ़ व स्वास्थ्य का परीक्षण करते। बीमारियों से बच। विगत वर्षों में तालाबों में अल्सरेटिव सिंड्रोम नामक बीमारी प्रकाश में आई है, जिसके फलस्वरूप मछलियों में असामान्य व्यवहार, शरीर पर लाल चकत्ते का पड़ना, घाव हो जाना, पूंछ सड़ना, वह गिर जाना आदि प्रमुख लक्षण है। रोगग्रस्त मछलियों को निकालकर जमीन में गाड़ दें। एक तालाब में चलाया गया जाल पहले साफ करके सुखा लिया जाए, तभी उसे दूसरे तालाब में चलाया जाए। तालाब में 375 से 625 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर की दर से बुझे हुए चूने का छिड़काव तीन तीन सप्ताह के अंतराल पर चार बार कराया जाए। पानी अधिक प्रदूषित होने पर 1250 से 1875 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर की दर से परामर्श पर नमक डाला जाए। शून्य दशमलव पाँच शून्य पीपीएम पोटेशियम परमैंगनेट का प्रयोग लाभकारी है। जिस तालाब में रोग नहीं है उसमें भी सावधानी स्वरूप 250 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर की दर से बुझे चूने का प्रयोग किया जाए। एक्वा हेल्थ दवा का प्रयोग एक लीटर प्रति हेक्टेयर की दर से लाभकारी है। आदर्श तालाब। तालाब के चारों ओर के बंधे मजबूत एवं बंधे का ऊपरी भाग दो मीटर चौड़ा तथा डाल एक अनुपात दो के अनुपात में हो। तालाब में जलीय घास आदि ना हो। तालाब में पानी के आने व जाने के रास्ते में लोहे की जाली लगी हो। तालाब का पल हर स्थान पर समतल हो, जिससे कि जाल के प्रयोग में कठिनाई ना हो। तालाब में हर ऋतु में एक दशमलव पाँच से दो मीटर तक पानी भरा रहे एवं पानी भरने का साधन हो। तालाब में अवांछनीय मछलियां ना हो। चूने का प्रयोग निर्धारित मात्रा एवं समय से किया गया हो। खाद, उर्वरक व पूरक भोजन का प्रयोग निर्धारित समय व मात्रा में किया गया हो। निर्धारित मात्रा अर्थात पाँच हजार से दस हजार अंगुलिका प्रति हेक्टेयर का संचय किया गया हो। कब क्या करें? दस हजार किलोग्राम गोबर खाद व सात सौ चालीस किलोग्राम प्रति हेक्टेयर रासायनिक खाद किस्तों में प्रयोग करें। मई प्रथम सप्ताह तालाब के बंधों की मरम्मत कार्य पूर्ण करने के उपरांत अनावश्यक मछलियों एवं जलीय पौधों की सफाई। मई द्वितीय सप्ताह चूने का प्रयोग दो कुंतल प्रति हेक्टेयर की दर से करें। जून प्रथम सप्ताह खादीकरण गोबर की खाद से। जून तृतीय सप्ताह उर्वरक का प्रयोग ammonium sulphate, super phosphate, muriate of potash. जुलाई प्रथम सप्ताह कीड़े मकोड़ों की सफाई तथा प्लैंकटन के उत्पादन का निरीक्षण, अंगुली का संचय। अगस्त आरंभ में पूरक आहार एवं गोबर की खाद का प्रयोग। अगस्त तृतीय सप्ताह उर्वरक खाद का प्रयोग। सितंबर आरंभ में पूरक आहार का प्रयोग। सितंबर द्वितीय सप्ताह गोबर की खाद से खादीकरण एवं अंगुलिका के स्वास्थ्य का निरीक्षण। सितंबर तृतीय सप्ताह उर्वरक खाद का प्रयोग। अक्टूबर प्रथम सप्ताह गोबर की खाद का प्रयोग।
अक्टूबर तृतीय सप्ताह उर्वरक खाद का प्रयोग। नवंबर प्रथम सप्ताह गोबर की खाद का प्रयोग। नवंबर तृतीय सप्ताह उर्वरक खाद का प्रयोग। नवंबर चतुर्थ सप्ताह अंगुलिकाओं के स्वास्थ्य एवं प्लैंकटन का निरीक्षण। दिसंबर पूर्व वर्ष की पाली मछलियों की शिकार माही, खादीकरण गोबर व उर्वरक का प्रयोग। जनवरी पूर्व वर्ष के पाली मछलियों की शिकार माही, खादीकरण गोबर व उर्वरक। फरवरी खादीकरण गोबर व उर्वरक। अप्रैल खादीकरण गोबर व उर्वरक। आवश्यकता है कि देश की बढ़ती खाद्य समस्या के समाधान में आप भी भाग लें तथा अपने क्षेत्र के समस्त जल क्षेत्र का उपयोग करें एवं मछलियों के रूप में पौष्टिक खाद्य का उत्पादन करें। अपने आर्थिक दशा में सुधार लाएं। मत्स्य पालक विकास अभिकरण का उद्देश्य ग्राम सभा के तालाबों का सर्वेक्षण एवं सुधार योग्य उपयुक्त तालाबों को 10 वर्षीय पट्टे पर दिलाना। तालाबों के सुधार हेतु आगणन एवं परियोजना तैयार कर सुधार एवं इनपुट्स हेतु बैंक से ऋण दिलाना एवं स्वीकृति पर अनुदान देना। चयनित व्यक्ति को आधुनिक मत्स्य पालन विधि में प्रशिक्षित किया जाना। मत्स्य पालकों को आवश्यकता अनुसार।